नमस्कार दोस्तों, जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं कि किसी भी सीजन में अगर कोई खास फल या सब्जी आती है मार्केट में तो वो सब्जी या फल जरूर खाएं, उसका इस्तेमाल जरूर करें और ख़ासकर वो फल या सब्जियां जो बहुत ही कम समय के लिए आती हैं, मान लीजिए 15-20 दिन के लिए, तो उस फल का या उस सब्जी का भरपूर इस्तेमाल कीजिए उन दिनों में, क्योंकि प्रकृति बिल्कुल सोच समझकर उस फल को उस सीजन में पैदा करती है, क्योंकि उस सीजन में उस फल में जो भी तत्व हैं उनकी हमारे शरीर को बहुत आवश्यकता होती है और ख़ासकर उस सीज़न में वो हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। इन्हीं दिनों में कुछ ही दिनों के लिए एक फल आता है जिसका नाम है रसभरी। इसे इंग्लिश में GROUND CHERRY भी कहा जाता है। ये फल दोस्तों उगाया नहीं जाता। सबसे मज़े की बात है कि ये फल अपने आप ही नेचर पैदा करती है, इसका कोई बीज नहीं है और ना ही इसे कोई उगाता है, और ये फरवरी के सीजन में ही कुछ ही दिनों के लिए आती है, तो हम इसका इस्तेमाल इन दिनों खूब करेंगे। आज की इस Video में इसी को हम किस किस रूप में खा सकते हैं वही हम सीखेंगे। आज हम सीखेंगे इस रसभरी का JAM बनाना और इस रसभरी की बहुत मज़ेदार स्वादिष्ट चटनी बनाना तथा इसको सुखाकर प्रिजर्व कैसे किया जा सकता है वो हम सीखेंगे आज की इस Video में। इतना ही नहीं, ये शुगर के लिए भी एक बहुत कारगर दवा है। शुगर को ठीक करने में इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे वो भी हम सीखेंगे आज की Video में। तो चलिए दोस्तों जल्दी से शुरू करते हैं। दोस्तों आज मैं लेकर आया हूं एक किलो रसभरी। ये मुझे सौ रुपये किलो रसभरी मिली है। इस सौ रुपये की रसभरी से हम ये सारी चीज़ें आज बनाने वाले हैं। सबसे पहले तो इसको शुगर के लिए कैसे इस्तेमाल करना है ये सीख लेते हैं जल्दी से। हमने बस दो कप पानी लेना है एक पैन में और उसमें मात्र चार रसभरी डालकर उसे खूब उबालना है जब तक वो पानी बिल्कुल आधा रह जाए। जब वो पानी आधा रह जाए तो उसको हमने छानकर सुबह खाली पेट पीना है। ये शुगर के लिए बहुत ही कारगर दवा है अपने आप में। चलिए इसके बाद अब हम बनाते हैं इसकी बहुत ही मज़ेदार स्वादिष्ट चटनी, रसभरी की चटनी। रसभरी की चटनी के लिए 10 से 15 रसभरी मैंने ले ली है और उनको चार हिस्सों में हमने काटना है, बराबर चार हिस्सों में काट लेंगे। ये हमारी सारी जो रसभरी हैं वो कट गई हैं। चलिए अब बनाते हैं इसकी चटनी। चटनी बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई में एक चम्मच सरसों का तेल लिया है। थोड़ा सा जैसे ही सरसों का तेल गर्म हो जाए, हम इसमें डालेंगे पीली सरसों। आप इसमें काली सरसों भी डाल सकते हैं, वन फोर्थ चम्मच। और उसके बाद डालेंगे हम वन फोर्थ चम्मच ही जीरे का। जीरे के बाद हम डालेंगे एक चम्मच कुटा हुआ लहसुन अदरक का पेस्ट। इन सबको 30 सेकंड के लिए बस हमने भूनना है, बस ज़्यादा से ज़्यादा 30 सेकंड। और उसके बाद हमारा इसमें जाएगा बस थोड़ी चुटकी भर हल्दी और आधा कटा हुआ मीडियम साइज का प्याज बारीक कटा हुआ तथा दो कटी हुई बारीक कटी हुई हरी मिर्च। बस इनको हमने एक मिनट के लिए भूनना है और तब चली जाएगी हमारी इसमें रस भरी। रसभरी दोस्तों इतनी सॉफ्ट होती है कि एक मिनट में ही ये पक जाएगी और थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट होनी शुरू हो जाएगी और प्याज के साथ अपना मैचिंग बना लेगी। बस अब हम इसमें डालेंगे अपने मसाले। सबसे पहले हम इसमें डालते हैं स्वाद अनुसार नमक, सफ़ेद नमक, और इसमें वन फोर्थ चम्मच रेड चिली पाउडर। थोड़ा तीखा भी तो चाहिए क्योंकि मीठी खट्टी तो है ही ये। अब इसमें हमारा जाएगा वन फोर्थ चम्मच ही जीरा पाउडर और आधा चम्मच चीनी। चीनी भी जाएगी इसमें। इसमें थोड़ी सी कलर के लिए हम देगी मिर्च डालेंगे। ये थोड़ी सी कलर के लिए देगी मिर्च, इससे रंग बहुत खूबसूरत होने वाला है हमारी चटनी का। बस एक मिनट के लिए हम सारे मसालों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। बस एक मिनट में हमारी बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही खट्टी मीठी रस भरी की चटनी तैयार है। मैं तो इसे खाता हूँ भाई सुबह सुबह ब्रेड के बीच में JAM की तरह लगाकर, क्योंकि JAM मुझे ज़्यादा मीठा पसंद नहीं है, तो ये खट्टी मीठी चटनी मैं ब्रेड के बीच में लगाकर सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करता हूँ आजकल। चलिए दोस्तों, चटनी के बाद अब हम बनाते हैं इसका JAM तथा इसको प्रिजर्व कैसे करना है। उसके लिए मैंने चार कप पानी के ले लिए हैं और उसमें मैंने डाल ली है आधा किलो अपना रस भरी और इसको हम आंच पर रख देंगे। याद रखिएगा, इसमें से आधी रस भरी हमने दो मिनट बाद ही निकाल लेनी है, जिनको हमने प्रिजर्व करना है। कहने का मतलब है कि उसको हमने बस थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट सी हो जाए तो हम उनको निकाल लेंगे प्रिजर्व करने के लिए। और बाकी वाली को हम खूब उबलने देंगे ताकि उसका पूरा पानी सूख जाए। जब उसका पूरा पानी सूख जाए, वो बिल्कुल गल जाए, तब हम उसको डालेंगे अपने ग्राइंडर में और उसकी बना लेंगे एक फाइन पेस्ट। और उसके साथ ही हम दो कप पानी के डालकर उसमें एक कप चीनी का, लगभग जितनी हमारी रसभरी है उतनी ही चीनी, आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। मुझे थोड़ा खट्टा मीठा पसंद है JAM, इसलिए मैं कम डालूँगा। तो एक कप चीनी मैं डाल लूँगा और जब पानी उबलने लगे तो उसमें जाएगी हमारी ये रसभरी की पेस्ट और इसको खूब दस मिनट तक धीमी आंच पर हम पकने देंगे और बीच-बीच में हम इसको हिलाते रहेंगे। जब ये हमारी JAM की तरह, ये देखिए ऐसे ये लेसदार बननी शुरू हो जाए और बिल्कुल गाढ़ी हो जाए, तब हम अपनी आंच बंद कर देंगे और ठंडे होने के बाद इसको किसी भी शीशे के कंटेनर में डालकर फ्रिज में रख लेंगे और इस्तेमाल करेंगे दो तीन महीने तक, ये खराब नहीं होने वाली। बाकी की जो रसभरियाँ हमारी बच गई थी, जो हमने बीच में ही एक मिनट बाद निकाल ली थी, उनको दोस्तों हम कम से कम पाँच या सात दिन की तेज धूप में सुखाएंगे। जब वो बिल्कुल सूख जाएं तो वो इस तरह की हो जाएंगी। उसे हम पूरा साल इस्तेमाल कर सकते हैं, सुबह भी शुगर के लिए खा सकते हैं। तो ये थी हमारी आज की रसभरी की रेसिपीज़। आपको ये कैसी लगी अपने कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद दोस्तों।